ओम शाथी ओम शाथी ओम शाथी ओम शाथी ओम शाथी आज की तारीख है छे, पाँच, पंद्रा और आज की ज्ञान मुगली का सिर्शक है मीठे बच्चे तुम्हारा मुख अभी स्वर्ग की तरफ है तुम नर्क से किनारा कर स्वर्ग की तरफ जा रहे हो इसलिए बुद्धी का योग नर्क से निकाल दो प्रश्ण है आज का सबसे उची और सुख्यम मंजिल कौन सी है और उसे पार कौन कर सकते है उत्तर है तुम बच्चे स्वर्ग की तरफ मुँ करते माया तुम्हारा मुँ नर्क की तरफ फेर देती है अनेक तुफान लाती है और उनी तुफानों को पार करना यही है सुख्यम मंजिल इस मंजिल को पार करने के लिए नश्टो मोहा बनना पड़े निश्चे और हिम्मत के आधार पर इसे पार कर सकते हो विकारियों के बीच में रहते मीठे मीठे बाप दादा केते हैं बच्चे जो संशिबल है वो अर्थ तो अच्छी रीती समझते हैं जिनका बुद्धी योग शान्ती धाम और स्वर्ग के तरफ है उनों को ही बाबा केते हैं कि तुफान लगते हैं बाप तो अभी तुम्हारा मूँ फिर देता है अग्यान काल में भी पुराने घर से मूँ फिर जाता है फिर नए घर को याद करते रहते हैं कि कब तयार हो, कब तयार हो नया घर तो हम नए घर में जाई अभी तुम बच्चों को भी ध्यान में है कि कब हमारे स्वर्ग की स्थापना हो फिर हम सुखधाम में आएंगे इस दुखधाम से तो सब को जाना है सारी सुरिष्टी के मनुष्य मात्र को बाप समझाते रहते हैं कि बच्चे अभी स्वर्ग के द्वार खुल रहे हैं अब तुम्हारा बुद्धी योग स्वर्ग के तरफ जाना चाहिए हैवन में जाने वाले को कहा जाता है पवित्र हेल में जाने वाले को अपवित्र कहा जाता है क्योंकि स्वर्ग में सभी पवित्र आत्माएं हैं और नर्क में सभी अपवित्र हो जाती हैं ग्रहस्त व्यवहार में रहते हैं, बाबा कहते हैं, बुद्धी योग हेवन के तरफ लगाना हैं, समझो बाप का बुद्धी योग हेवन के तरफ और बच्चों का हेल के तरफ हो, तो दोनों एक घर में कैसे रह सकते हैं? हन्स और बगुले इकठे रहना सके बहुत मुश्किल है उनका बुद्धी योग है ही पाँच विकारों के तरफ वो हेल के तरफ जाने वाला अर्थात नर्क के तरफ जाने वाला और वो हैवन के तरफ जाने वाला दोनों इकठे रहना सके बड़ी मंजिल है बाप देखते हैं कि हमारे बच्चे का मुँ हैल के तरफ है हैल तरफ जाने भी गड़ वो रही नहीं सकता तो फिर क्या करना चाहिए जरूर घर में जगड़ा चलेगा कहेंगे यह भी कोई ग्यान है बच्चा शादी न करे ग्रहष्ट व्यवार में रहते तो बहुत है न ग्रहष्टी जो हमारे बाबा के ट्रश्टी बच्चे हैं उनको यह प्रॉब्लम आती है तो बच्चे का मुख हैल तरफ है और वो चाहते हैं कि नर्क में जाएं बाप कहते हैं नर्कत के तरफ बुद्धी योग न रखो परन्तु बाप का कहना भी मानते नहीं फिर क्या करना पड़े तो इसमें बड़ी नश्टो मुहास्तिती चाहिए यह सारा ज्यान आत्मा में ही है हाँ बाबा इशारे में राय दे रहे हैं युक्ति बता रहे हैं बाप की आत्मा कहती है कि इनको हमने क्रियेट के किया है और मेरा कहना नहीं मानते हैं कोई तो ब्रामन भी बने हैं फिर भी बुद्धी चली जाती है हैल के तरफ तो वो जैसे एकदम रसातल में चले जाएंगे अगर हैल के तरफ बुद्धी योग रखेंगे तो क्या होगा बाबा कहते हैं रसातल में चले जाएंगे अर्थार गिर जाएंगे तो मिठे मिठे बाबा कहते हैं बच्चों को समझाया गया है कि ये है ज्यान सागर की दरबार सबी ध्यान से सुने ये है स्वयम परंपिता परमात्मा जो की ज्यान के सागर है तो ये है ज्यान के सागर की दरबार भक्ती मार्ग में इंद्र की दरबार भी गाई जाती है पुखराजपरी, निलमपरी, मानिकपरी बहुती नाम रखे हुए हैं क्योंकि ज्यान दान्स करती है न तो किसम किसम की परियां है वह भी पवित्र चाहिए अगर कोई अपवित्र को ले आए तो बाबा कहते हैं दंड पढ़ जाएगा अब इसमें बहुत ही पावन चाहिए क्योंकि ये मंजिल बहुत उची है इसलिए जाड जल्दी वृद्धी को नहीं पाता है हाँ कई कहते हैं आपके पास तो बहुत थोड़े आते हैं फलाने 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 साधू और गुरु की सभा में कितने लाखों लोग होते हैं लेकिन बाबा कहते हैं यहां तो बहुत ही पावन बनने वाले बच्चे चाहिए तो स्वाभाविक है कि अतने लोग नहीं आते हैं जो पवित्रता की धारना कर सकते हैं या करने का जिनका इरादा है वही यहाँ पर सत्संग में आकरके बैठते हैं तो बाप जो ग्यान देते हैं उसे कोई जानते नहीं शास्त्रों में भी ये ग्यान नहीं है इसलिए थोड़ा निश्चे हुआ फिर माया एक ही थपड़ से उनको गिरा देती है तुफान है ना किसका तुफान है ये माया का तुफान है छोटा सा दिया उनको तो तुफान एक ही थपड़ से गिरा देता है दूसरों को विकार में गिरते देख खुद भी गिर पढ़ते हैं पिर उनको follow करते हैं उसने शादी कर ली तो मैं क्यों न करूं तो फिर खुद भी गिर पढ़ते हैं इसमें तो बड़ी बुद्धी चाहिए समझने की गाया भी हुआ है अबलाओं उपर अत्याचार हुए तो बाप समझाते हैं कि बच्चे काम महाशत्रू है इससे तो तुम्हें बहुत नफरत आनी चाहिए बाबा बहुत नफरत दिलाते हैं अभी आगे ये बात नहीं थी हैल तो अभी है ना द्रौपदी ने पुकारा है ये अभी की ही बात है कितना अच्छी रीती से समझाया जाता है फिर भी बुद्धी में कईयों को बैठता नहीं कि ये गोले का चितर बहुत अच्छा है हाँ सृष्षी चक्र का जो चितर है बहुत अच्छा है gateway to heaven इस गोले के चितर से बहुत अच्छी रीती समझ सकेंगे सीड़ी से भी इतना नहीं जितना इन से समझेंगे दिन प्रती दिन करेक्शन भी होती रहती है बाबा कहते हैं हर चित्रों के अंदर करेक्शन भी होती जाती है बाब कहते हैं कि आज तुमको बिलकुल ही नया direction देता हूँ पहले से थोड़े सब direction मिलते हैं ये कैसी दुनिया है और इसमें कितना दुख है कितना बच्चों में मोह रहता है बच्चा मर जाता है तो एक दम जैसे दीवाने हो जाते हैं अथा दुख है ऐसे नहीं कि शावकार है तो सुखी है नहीं अनेक प्रकार की उनको बिमारियां भी लगी रहती है फिर हॉस्पिटल्स में पड़े रहते हैं गरीब जनरल वार्ड में पड़े रहते हैं तो शावकार को अलग special room मिलता है परंतु दुख तो जैसा शावकार को वैसा ही गरीब को होता है दर्द और दुख वो तो feelings जो हैं वो तो हरेक कोईक जैसी ही होती है सिर्फ उनको जगह अच्छी मिलती है संभाल अच्छी होती है अभी तुम बच्चे जानते हो कि हमको कौन पढ़ा रहा है स्वयम परंपिता परमात्मा परंशिख्यक बन करके हमको पढ़ा रहे हैं और बाप ने अनेक बार पढ़ाया है हां स्रिष्टी चक्र गूमता रहता है तो परंशिख्यक श्यव बाबा ने हमको अनेक बार पढ़ाया है तो अपनी दिल से पूछना चाहिए कि हम पढ़ते हैं वा नहीं बाबा हमेश हमें बीच बीच में स्वयम के दिल दरपण में देखना भी सिखलाते हैं, तो बाबा कहते हैं स्वयम से पूछना चाहिए कि हम पढ़ते हैं या नहीं, और फिर कितनों को पढ़ाते हैं, चलो हम पढ़ते हैं, परंतु पढ़ाते नहीं, तो भी ठीक बात नहीं ह पढ़ना है और बाबा कहते हैं पढ़ाना भी है अगर पढ़ाएंगे नहीं तो बाबा कहते हैं पद क्या मिलेगा रोज रात को अपना चाट देखो आज किसको दुख तो नहीं दिया श्री मत कहती है कोई को दुख न दो और सब को रास्ता बताओ जो हमारा भाती होगा यानि परिवार का होगा उनको जट टच होगा इसमें बरतन चाहिए सोने का यानि गोल्ड सुवर्ण जिसमें अमरित ठैरे जैसे कहते हैं न कि शेरनी के दूद के लिए सोने का बरतन चाहिए क्योंकि उसका दूद बहुत भारी और ताकत वाला होता है उनका बच्चों में मोह रहता है कोई को देखा तो एक अदम उचल पड़ेगी समझेगी बच्चे को मारना डाले यहां भी बहुत हैं जिनका पती बच्चों आदी में मोह रहता है हां हर एक अपने को चेक करें कि हम ऐसे मोह वाली हैं या नश्टो मुहा हैं अभी तुम बच्चे जानते हो कि स्वर्ग का गेट खुलता है कृष्ण के चित्र में बड़ा क्लियर लिखा हुआ है इस लड़ाई के बाद स्वर्ग के गेट स्खुलते हैं वहां बहुत थोड़ी मनुश्य होते हैं कहां स्वर्ग की बात बाबा कर रहे हैं यहां तो बहुत जनसंख्या जादा है वहां बहुत थोड़ी होती है ताकि सभी मुक्ति धाम में चले जाते हैं स्वर्ग में यदि आत्माएं थोड़ी हैं तो बाकी की आत्माएं कहां होती हैं तो बाबा कहते हैं सभी विनाश के बाद मुक्ति धाम में ही जाती हैं और वहाँ पर ही तब तक निवास करती हैं जब तक उनका इस स्रिष्टी रुपी नाटक में पार्ट प्ले करने का समय न आए जो पवित्र नहीं बनते उनको फिर सजाएं भी बहुत खानी पड़ती हैं जो भी पाप कर्म किये हैं एक एक जन्म का सख्यातकार कराते जाएंगे और सजाएं खाते रहेंगे फिर पाइप ऐसे का पद पालेंगे बाबा की याद ही एक ऐसी याद है जिससे विकर्मों का नाश होता है कई बच्चे हैं जो मुर्ली भी मिश कर लेते हैं अब हम स्वयम को देखें स्वयम का चार्ट देखें कहीं हम तो उन बच्चों में से नहीं हैं जो मुर्ली को मिश करते हों और फिर हम उसके लिए था, वो कारण था, वैसे हम मिश नहीं करते, परन तो ऐसा हो गया, इसलिए मिश हो गई, अच्छा आगे बाबा कहते हैं, बहुत बच्चे इसमें लापरवा रहते हैं, समझते हैं, हमने नहीं पढ़ी मुरली, तो क्या हुआ, हम तो पार हो गए हैं, हमने तो सब ज्ञान कोई फरक नहीं पढ़ता, तो मुरली की परवा नहीं करते हैं, ऐसे देह अभिमानी बहुत हैं, फिर वो अपना ही नुकसान करते हैं, बाबा जानते हैं, इसलिए यहां जब आते हैं, मैं पूछता हूँ, बहुत मुरलियां नहीं पढ़ी होंगे, पता नहीं उनमें कोई अच्छी पॉइंट्स भी हो, पॉइंट्स तो रोज निकलती हैं न, ऐसे भी बहुत सैंटर्स पर आते हैं, परंतु धारना कुछ नहीं, ज्यान नहीं, स्री मत पर नहीं चलेंगे, तो पद थोड़े ही मिलेगा, सत बाप, सत तीचर की गलानी कराने से कभी ठोर न पास सके परंतु सब तो राजाएं भी नहीं बनेंगे, प्रजा भी बनती है, नंबर वार मर्तबे होते हैं न, सारा मदार याद पर है, जिस बाप से विश्व का राज्य मिलता है, उनको याद नहीं कर सकते, तक्दीर में ही नहीं है, तो फिर तद्दीर भी क्या करेंगे? तो मिठे मिठे बाबा कहते हैं, कि बाप तो कहते हैं, कि याद की यात्रा से ही पाप भस्म होंगे, तो पुरशार्थ करना चाहिए न, बाबा कोई ऐसे भी नहीं कहते, कि खाना पिना नहीं खाओ, उपवास करो, ऐसे कोई वरत रखो, बाबा तो ये भी नहीं कहते, ये को कोई हठियोग नहीं है चलते फिरते सब काम करते जैसे आशिक माशुक को याद करते हैं ऐसे याद में रहो उन्हों का आपस में नाम रूप का प्यार होता है यह लक्षमी नारायन विश्व के मालिक कैसे बने किसको भी पता नहीं है तुम तो कहते हो कल की बात है यह राज्य करते थे तो बाबा कहते हैं मनुष्य तो लाखों वर्ष कह देते हैं मायाने मनुष्यों को बिलकुल ही क्या कर दिया है पत्थर बुद्धी बना दिया है अभी तुम पत्थर बुद्धी से हाँ, पारस बुद्धी बनते हो, पारस नात का मंदिर भी है, परंतु वो कौन है, ये कोई नहीं जाने, मनुष्य बिलकुल ही घोर अंध्यारे में है, अब बाप कितनी अच्छी अच्छी बाते समझाते हैं, फिर हर एक की बुद्धी पर है, पढ़ाने वाला तो एक ही ही है पढ़ने वाले धेर होते जाएंगे, गली गली में तुम्हारा स्कूल हो जाएगा, गेट वे टु हैवन, मनुष्य एक भी नहीं, जो समझे कि हम हैल में हैं, बाप समझाते हैं कि सब पुजारी हैं, पुज्य तो होते ही हैं सत्य युग में, पुजारी होते हैं कलय युग मनुष्य फिर समस्ते कि भगवान ही पुज्य, फिर भगवान ही पुजारी बनते हैं, आप ही भगवान हो, आप ही ये सब खेल करते हो, तुम भी भगवान, हम भी भगवान, समस्ते कुछ भी नहीं है, ये है ही रावन राज्य, तुम क्या थे और अब क्या बनते हो, बाबा कहते हैं सोचो, हाँ बाबा ने आकर पढ़ाई क्या पढ़ाई, तुम पहले क्या थे और अब तुम क्या बनते हो, तु बच्चों को ये सोचते हुए क्या होना चाहिए? हाँ बाबा कहते हैं, बड़ा नशा रहना चाहिए, अच्छा, आगे बाबा कहते हैं कि बाप सिर्फ कहते हैं, हाँ सिर्फ बाप कहते हैं, मुझे याद करो तो तुम पुन्या आत्मा बन जाएंगे, बाप बच्चों को पुन्या आत्मा बनने की युप्ती बतलाते हैं कि बच्चे, इस पुरानी दुनिया का अभी अंत है, अभी मैं डायरेक्ट आया हुआ हूँ, ये है पिछाडी का दान, अभी ये लास्ट दान है, पूरे कल्प में लास्ट दान करेंगे, तो एक दम सरे किसके आगे, बाप के आगे, स्वयम भगवान के आगे, कि बाबा ये सब आपका है, बाप तो देने के लिए ही कराते हैं, बाबा को हम कहते हैं, कि बाबा ये सब आपका है, परंतु क्या बाबा लेते हैं, नहीं, वो कभी लेने वाला नहीं है, वो सदैव देने वाले दात हैं तो बाबा करते हैं बाप तो देने के लिए ही कराते हैं भाग्य बाबा हमको देवे इसके लिए बाबा ये पुर्शात कराते हैं इनकी इनका कुछ भविश्य बन जाए मनुष्य इश्वर अर्थ दान पुन्य करते हैं परंतो वो इंडारिक्ट करते हैं उसका फल उनको दूसरे जन्म में मिलता है, अब ये भी ड्रामा में नून्ध है, अभी तो मैं हूँ डाइरिक्ट, अभी तुम जो करेंगे, उनका रिटन, पदम गुणा मिलेगा, सत्युग में तो दानपुन्य आदिकी तो बाती नहीं होती, यहां कोई के पास पैसे हैं, उनको राय देंगे कि जाकर सेंटर खोलो, प्रदर्शनी बनाओ, गरीब है तो कहेंगे अच्छा, अपने गर में ही सिर्फ बोर्ड लगा दो, गेटवे टू हैवन, स्वर्ग और नर्क है न, अभी हम नर्कवासी हैं, यह भी कोई समझते नहीं है, अगर स्वर्ग पधारा, तो फिर उनको नर्क में क्यों बुलाते हो, कोई मर जाता है, तो कहेंगे स्वर्गवासी हुआ, फिर उनके पिछाडी, भोग, भोजन, आदी, सभी ब्रामनों को ख खिलाते हैं, तो बाबा कहते हैं, जब वो स्वर्ग में पधारा, तो उसको नर्क में भुलाकर, नर्क का भोजन आदी, सभ क्यों खिलाते हैं, स्वर्ग में थोड़ी कोई कहेगा कि स्वर्ग पधारा, वो तो है ही स्वर्ग में, पुनर जन्मा स्वर्ग में ही मिलता है, य भगवानु वाचर माम एकम याद करो क्योंकि वही पतीत पावन है और वो कहते हैं कि मुझे याद करो तो तुम पुजारी से पुज्य बन जाएंगे। भले स्वर्ग में सुखी तो सभी होंगे परंतु नंबरवार मरतबे होते हैं बहुत बड़ी मंजिल हैं। बाबा भी कुमारियों के प्रती कहे रहे हैं कि कुमारियों को तो बहुत सर्विश का जोशाना चाहिए कि हम भारत को स्वर्ग बना कर दिखाएंगे। कुमारी वह जो 21 कुल का उद्धार करे और थाट 21 जन्म के लिए वह उद्धार कर सकती है अच्छा नीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौर्निंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों का रूहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मौर्निंग और नमस्ते नमस्ते अब धारना की बातें सुनेंगे दो मुख्य बातें उसमें नमबर एक है इस पुरानी दुनिया का अंत है और बाप डैरेक्ट आया है तो एक दम सरिंडर हो जाना चाहिए कि बाबा यह सब आपका है इस युक्ती से बाबा कहते हैं कि आप पुन्यात्मा बन जाएंगे नमबर दो है मुर्ली कभी भी मिश नहीं करना है मुर्ली में लापरवा भी नहीं रहना है ऐसे नहीं कि हमने नहीं पड़ी तो क्या हुआ हम तो पार हो गए हैं नहीं ये देह अभिमान है मुर्ली जरूर पढ़नी है वर्दान सुनेंगे अभी हम सत्गुरु बाब का तो वर्दान है बिन्नता को मिटा कर एकता लाने वाले सच्चे सेवाधारी भव बाबा कहते हैं कि ब्रामन परिवार की विशेष्ता है कि अनेक होते भी एक आपकी एकता के द्वारा ही सारे विश्व में एक धर्म एक राज्य की स्थापना होती है इसलिए विशेष अटेंशन दे कर भिन्नता को मिटाओ और एकता को लाओ तब कहेंगे सच्चे सेवाधारी सेवाधारी स्वयम परती नहीं लेकिन सेवा के परती होते हैं स्वयम का सब कुछ सेवा के प्रती स्वाहा करते हैं जैसे साकार बाप ने सेवा में हड़ियां भी स्वाहा की ऐसे आपकी हर करमेंद्रिय के द्वारा सेवा होती रहे बाबा करते है शरीर के जो भी मुख्य अंग है उनके द्वारा सेवा होती रहे स्लोगन है आजका, परमातम प्यार में खो जाओ, तो दुखों की दुनिया भूल जाएगी, अच्छा, ओम, शान्ति